भारत में बढ़ रही आतंकवादी गतिविधियों को लेकर NIA ने बड़ा खुलासा किया है। दरअसल खालिस्तानी आतंकवादी संगठन भारत में नशीले पदार्थों की तस्करी की काली कमाई को टेरर फंडिंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। साथ ही Pakistan के ड्रग्स माफिया, दुबई का हवाला कारोबारी और I S I का खतरनाक नेटवर्क Punjab में आतंकवाद के जिन्न को जिंदा करने की कोशिश में जुटे हैं। NIA ने कैसे आतंकवाद के खेल से पर्दा उठाया, इस रिपोर्ट में देखिए।
Pakistan की काली करतूतें एक बार फिर भारत में उजागर हुई। इस बार NIA ने आतंक को लेकर एक बड़ा खुलासा किया और बताया कि कैसे ड्रग्स का खेल खेलकर आतंक को बढ़ावा देने के लिए पैसा पहुंचाया जाता है। NIA ने नार्को टेरर फंडिंग के एक मामले में चार्जशीट दाखिल की, जिसमें इस बात का खुलासा हुआ कि आतंकवादी संगठन भारत में ड्रग्स की सप्लाई करते हैं और तस्करी से आए पैसों को टेरर फंडिंग के लिए इस्तेमाल करते हैं। इस चार्जशीट में भारत विरोधी गतिविधियों में शामिल प्रतिबंधित खालिस्तानी संगठन Khalistan Liberation Force, Pakistan के ड्रग्स माफियाओं, दुबई के एक हवाला कारोबारी और I S I के खतरनाक नेटवर्क का खुलासा हुआ है, जो Punjab में फिर से आतंकवाद के जिन को जिंदा करने की कोशिश में जुटा है। यह खुलासा मोहाली स्थित NIA की विशेष अदालत में Khalistan Liberation Force से संबंधित नार्को टेरर केस की supplementary chargesheet में किया गया है। NIA ने यह चार्जशीट Khalistan Liberation Force के नार्को टेररिस्ट धर्मिंदर सिंह उर्फ धन्ना के खिलाफ भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ बीस बी और एन डी पी एस act की धारा पच्चीस, सत्ताईस, सत्ताईस ए और उनतीस के तहत दर्ज मामले में दाखिल की है। NIA की जांच में खुलासा हुआ है, Pakistan से संचालित के एल एफ के आतंकवादी Jajbir Singh Samra के जरिए Pakistan में हेरोइन तस्करी कर रहे थे। सामरा के एल एफ के एक अन्य आतंकवादी धर्मिंदर सिंह उर्फ धन्ना के जरिए हेरोइन स्थानीय तस्करों को बेचता था। हेरोइन बेचकर इकट्ठा किया गया पैसा सामरा के खाते में जमा होता था। सामरा हवाला के जरिए पैसे को के एल एफ तक पहुंचाने का काम करता था, जिसे बाद में टेरर फंडिंग के तौर पर इस्तेमाल में लिया जाता था। बता दें कि Khalistan Liberation Force Pakistan की खुफिया एजेंसी I S I की कठपुतली है और उसी के इशारे पर भारत में अवैध हथियारों, नशीले पदार्थों और नकली करेंसी के अलावा Punjab के युवकों को बरगलाकर आतंकवाद की ओर प्रेरित करना उसके धंधे में शामिल है। के एल एफ I S I के इशारे पर ही अवैध गतिविधियों के जरिए भारतीय तस्करों और अपनी स्लीपर सेल्स के जरिए पैसा इकट्ठा करता है, जिसका इस्तेमाल टेरर फंडिंग के लिए किया जाता है। Punjab में आतंकवाद को जिंदा करने की कई कोशिशें कर चुके Khalistan Liberation Force को गृह मंत्रालय ने गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम के तहत एक अक्टूबर दो हज़ार अठारह को प्रतिबंधित कर दिया था। यह प्रतिबंध NIA के प्रस्ताव के बाद लगाया गया था। वहीं NIA ने इस नार्को टेरर मामले की चार्जशीट उनतीस मई दो हज़ार बीस को दाखिल की थी, जिसमें Jajbir Singh Samra सहित कुल नौ तस्करों और आतंकवादियों को आरोपी बनाया गया था।
Khalistan Liberation Force के दर्जन भर आतंकवादियों की गिरफ्तारी के बावजूद भी इस आतंकवादी संगठन की भारत विरोधी गतिविधियां थमने का नाम नहीं ले रही हैं। हाल ही में भारतीय सीमा पर देखे गए Pakistan के कई ड्रोन इस बात के सबूत हैं कि Khalistan Liberation Force भारत में लगातार नशीले पदार्थों और अवैध हथियारों की खेप पहुंचाने की कोशिश कर रहा है। बैन के बाद भी ये संगठन भारत के लिए खतरा बन रहा है। Capital TV के साथ बने रहने के लिए आप सबका धन्यवाद। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, Capital TV को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।